नमस्कार दोस्तों, Rathi Classes Concepts में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बढ़िया होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत धमाकेदार चल रही होगी। ठीक है दोस्तों, आज हम बात करने वाले थोड़ी सी यूपी पुलिस की जो आगामी आपकी वैकेंसीज हैं जो आने वाली है, ठीक है, उसी के बारे में कुछ सूचना आपको देनी है। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ समझिए, ठीक है, इस भर्ती का जो इंतज़ार है वो लाखों जो उत्तर प्रदेश के युवा साथी हैं मेरे, जो युवा छात्र हैं, वो कर रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा, इसको तो हम स्टार्ट करेंगे अभी, लेकिन आप लोगों को एक तो संगठित होने की आवश्यकता है। आप लोग जो आपस में बटे हुए हो, ठीक है ना, कि भाई ये तो सीजीएल का स्टूडेंट है, इसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, ये उत्तर प्रदेश पुलिस का एस्पिरेंट है, इसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, तो छात्र कोई भी हो, आपको संगठित हो, संगठित होने की आवश्यकता है। क्योंकि देखिए पिछले एक साल से मैं भी देख रहा हूँ कि हर दूसरे महीने न्यूज़ पेपर में आता है आपका कि जी अगले दो महीने में जो है भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, और आज इस मंत्री के जो है ट्विटर हैंडल से बात सामने आई है, आज पुलिस डिपार्टमेंट से पता चला कि जी इतने पद खाली है, बस अब भर्ती होने वाली है, अब तो ये होने वाला है, अब तो वो होने वाला है। ठीक है, लेकिन होता कुछ नहीं है। इसलिए जरूरत है आपको संगठित होने की। इसका एक कारण और भी बताता हूँ आपको, आप खुद देखिए इस बात को कि जब 80 करोड़ लोग लोकसभा चुनाव में जाके वोट डालते हैं, ठीक है, तो वो एक महीने के अंदर वो सारी प्रक्रिया हो भी जाती है, ठीक है, और तीन दिन के अंदर ही उनका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है कि किसको मंत्री बनना है, किसको जो है सांसद बनना है, कौन मंत्रिमंडल में जाएगा, ये सारा रिजल्ट क्लियर हो जाता है। लेकिन भारत में एक विडंबना है ये, ठीक है, कि जो भारत का भविष्य है, यहाँ के युवा, इनके बारे में सोचना लगभग ये मान के चले कि भाई इसके बारे में तो कोई सोचता ही नहीं है। ठीक है, तो जरूरत है कि आप सबको एक बार संगठित होने की, ये संगठित रहने की आप आदत बनाएं अपनी। ठीक है, अब आगे समझिए एक चीज को, जो आपकी यूपी पुलिस के आने वाली जो भर्ती है, ठीक है, उसमें भी तीन चार दिन पहले एक न्यूज आई है जिसमें ये बत, ये बताया गया है कि इसमें छब्बीस हजार दो सौ पद आपके, छब्बीस हजार दो सौ दस पद इसमें, इसका प्रावधान इसमें है कि छब्बीस हजार दो सौ दस पदों का इसमें प्रावधान है। ठीक है, अब दूसरी बात यहां समझिए, इसमें फायरमैन के एक हजार सात पद हैं जिसमें, और इसके बाद इसमें जो पीएससी है, पीएससी के आठ हजार पांच सौ चालीस पद इसमें है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ एक चीज देखिए कि अब जो इसमें जो मेन बात है वो मैं आपको बताता हूं। एक तो मेन बात इसमें यह है कि इसका जो ट्वेंटी परसेंट है, यानी कि छब्बीस हजार दो सौ दस का जो ट्वेंटी परसेंट है वो लगभग बावन सौ बैठेगा, वो लगभग बावन सौ पद बैठेंगे। ठीक है, बावन सौ पोस्ट इसमें होंगी जो महिलाओं के लिए रखी गई है। ठीक है, जो महिलाओं के लिए रखी गई है, और इसमें से फिर लगभग आपकी जो पच्चीस सौ पद होंगे, ठीक है, वे पच्चीस सौ पद में इन महिलाओं की नियुक्ति किया जाएगी पहले पीएससी में, और तीन से पांच साल यहाँ इनकी नियुक्ति रहेगी। ठीक है, वहां यहाँ तीन से पांच साल तक इनसे यहाँ काम करवाया जाएगा। इसके बाद इनकी नियुक्ति वापस कहाँ हो जाएगी, आपकी नागरिक पुलिस में। नागरिक पुलिस का मतलब है दोस्तों कि इनकी नियुक्ति कहाँ हो जाएगी, आपकी थाने में हो जाएगी। ठीक है, एक तो मेन बात इसमें ये रही। ठीक है, अब दूसरी चीज जो मैं आपसे कहना चाहता हूं वो भी समझे आप, ठीक है। ये भर्ती आपकी कब आने वाली है ये भी आपके मन में एक डाउट है, ठीक है। बहुत बच्चों के मन में है भी, कुछ बच्चे तो ये भी सोचते हैं कि भर्ती आएगी भी या नहीं आएगी, ठीक है। तो ये मैं आपसे कह रहा हूं दोस्तों, ये मेरी गारंटी है आपको, क्योंकि 2024 में आपका लोकसभा लोकसभा का आपका चुनाव भी आने वाला है, ठीक है। <clears throat> तो ये जो भर्ती है आपकी, जहां आपने इतना पेशेंस रखा है, ठीक है, तो मैं कहता हूं कि आपसे थोड़ा पेशेंस और रखिए, ठीक है। और आज के टाइम में आप ये ना सोचे कि जी भर्ती जब आएगी पता नहीं कब आएगी, तो आज आप जो है किताबों को एक तरफ रख दे, ठीक है, कि मैं तो जब भर्ती आएगी जब ही पढ़ूंगा। देखिए जब युद्ध का अनाउंसमेंट हो जाता है, घोषणा हो जाती है कि युद्ध होने वाला है, ठीक है, तो उस टाइम पे आप तलवार चलाना नहीं सीख सकते। आप तलवार चलाना सीखोगे तो निश्चित है कि आपकी हार है उस टाइम पे, ठीक है। तो आज टाइम है आपके पास तैयारी करने का, एक जोश और जुनून के साथ अपनी तैयारी करिए। इसका फायदा आपको उस दिन मिलेगा जिस दिन नोटिफिकेशन आ जाएगा कि फलानी तारीख को आपका क्या होने वाला है, एग्जाम होने वाला है। तो उस दिन आपको आज जो आप मेहनत कर रहे हो उसका फायदा उस दिन देखने को मिलेगा कि जब आपको लगेगा कि भैया देखो कितने बच्चे आज जो है अपना बैग उठा के चल पड़े तैयारी करने के लिए, लेकिन आप लगे हुए थे पिछले छह महीने से तैयारी करने के लिए, और वो जो छह महीने में आपने काम किया होगा उसका रिजल्ट उस दिन आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप पेशेंस के साथ, जहां आपने इतना पेशेंस रखा है, आप दो तीन महीने का पेशेंस और रखे। मेरे हिसाब से मेरा अनुमान ये कहता है कि भाई ये जो आपका जून और जुलाई, यानी कि जून जुलाई में ये भर्ती प्रक्रिया, ये जो आपकी भर्ती है उसकी प्रक्रिया, उसकी जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगी और बहुत तेजी से होगी, ठीक है। यानी कि आपको ज्यादा टाइम मिलेगा नहीं, तीन से चार महीने के अंदर ही सारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी को जबरदस्त तरीके से करते रहिए, कंटिन्यू रखिए।